असलाम वालीकूम वारेमत अल्लाही वबराकातू वैलकम के टियू में आपको अपने चैनल डिलाइट फुल डिशिज में आज मैं बहुत ही बैतरीन रेसिपी लेकर आयू अंडा चंगारी रेगुलर रुटीन में हम दाल और सबजी और गोश खाखा कर बोर हो गए हैं आज ह पांच हैं, आपको जितनों की नीड़ाब उतने ले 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 दग लिएं आप 3-4 भी ले सकते नमक अट करया हैं, कुटी भी मिर्चे हैं, हरा धनिया हरी मिर्चे भी अट कर सकते हैं, अच्छी तरह से फेट लेंगे फेटने के बाद एक पोट लिया है आईल एड़ करेंगे आईल गरम हो जाने के बाद प्याज एड़ कियें दो से तीन प्याज एड़ करने चौप करके प्याज को लाइट सा ब्राउन करेंगे लाइट सा ब्राउन करने के बाद हम इसमें अद्रक लसन का पैस्ट एड़ करेंगे हाफ टी स्पून एड़ किया है हमने गरम मसाला एड़ करेंगे सफैस जीरा, काली मिर्चे, लॉंग टिमाटर एड़ करेंगे तीन से चार टिमाटर एड़ कर ले टिमाटर को मैंने छील कर फिर कट कर लिया था टिमाटर को जो हम छील लेते हैं तो बहुत एजीली सॉप्ट हो जाते है टिमाटर सॉप्ट हो जाने के बाद हम इसमें मसाला एड़ करेंगे हल्दी, हाफ टी स्पून साबुत दनिया भुना हुआ कुटा हुआ हाफ टी स्पून, कुटीवी मिर्चे, नमक आप टेस्ट के मताबिक कम या जादा कर सकते हैं मसाला भुन गया है अब हम इसमें एग एड़ करेंगे चमच को नहीं चलाएंगे, एक सैकीन के बाद चमच को चलाएंगे बस हम चमच को थोड़ा सा चला लेंगे चमच चलाने के बाद, अब हम इसमें वो वाले एग एड़ करेंगे जो हमने बॉइल करके रखे हैं इंडच चिंगारी के साथ यह डबल अनड़ा टिप्पल अनड़ा वो रैसीपी हो गई है बहुत मज़े की रैसीपी बनी है अकसर बच्चे घर में बहुत जाध ही तंक करते हैं हमने यह नही काना यह नही काना आप lien है घर में बच्चों को बहुत ही जादा पसंद आएगी या रेसिपी पांच मिन बनने वाली रेसिपी है इस तरह से मिक्स कर लेंगे बहुत आराम से मिक्स करने के बाद गरम मसाला पावडर एट करेंगे गरम मसाला पावडर एट कर लिया है हरी मिर्चा एट करेंगे मैंने 5 से 6 एट किये आप जाधा भी एट कर सकते हैं अगर आपको जाधा पसंदे हरा धनिया एट करेंगे दम पर रख देंगे अब 5 मिन के लिए दम आ चुका है मज़ेदार से अंडा चिंगारी रेडी हो चुकी अब हम इसे डिश आउट कर लेंगे आप सब बनाएं और कमेंट्स में बताएं कि डिश के